स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। सो फाइनली आज का ये एपिसोड थ्री है उर्दू ग्रामर के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का, जैसा कि आप लोग टाइटल भी देख सकते हैं, Urdu grammar objectives episode three. और काफ़ी आप सभी लोगों का ज़बरदस्त रिव्यू रहा है। एपिसोड वन और टू को आप सभी लोगों ने बहुत ज़्यादा प्यार दिया है। It means आप सभी लोग एक्साइटेड हैं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करने के लिए, और जितना भी क्वेश्चन कराया जा रहा है आप लोग एकदम पूरे दिल से कर रहे हैं। और जब नेक्स्ट एपिसोड की बात आती है तो आप सभी लोग पूरा एक्साइटेड है कि हाँ अब नेक्स्ट एपिसोड एपिसोड आएगा तो उसमें हम लोग टोटल बीस में बीस क्वेश्चन करेंगे। तो ये जो एक्साइटमेंट है ना, ये ख़त्म नहीं होना चाहिए आप सभी लोगों का। पूरे मोटिवेटेड रहिए, एक्साइटेड रहिए, जोश जुनून रहना चाहिए बीस में बीस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सही करना करने का। और आज के इस वीडियो में भी हम लोग बीस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करने वाले हैं। आप सभी लोगों को बीस में बीस सही करना है। Are you ready? Comment box में लिखकर बता दीजिएगा। और उसके साथ बीस में से आप जितना भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सही कर पाएँ, बीस में मान लीजिए आप अठारह सही कर रहे हैं, उन्नीस सही कर रहे हैं, या फिर बीस में बीस सही कर दे रहे हैं। अगर बीस में बीस सही कर दे रहे हैं तो बहुत ही अच्छी बात है, आप लोग की तैयारी एकदम ख़तरनाक ज़बरदस्त है। लेकिन बीस में अट्ठारह आप सही कर पा रहे हैं तो समझिए कि आपकी तैयारी सिर्फ अच्छी है। बीस में बीस सही कर पा रहे हैं तो बहुत अच्छी, एकदम ख़तरनाक, उस मतलब बीस में बीस तो ठीक ही है, ठीक है। और उसके बाद से अट्ठारह से कम नहीं होना चाहिए। क्यों? क्योंकि ऑलरेडी उर्दू ग्रामर के सभी टॉपिक को आप लोगों को पढ़ा कर ही ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कराया जा रहा है ना, तो फिर आप लोग की मेमोरी पावर इतनी कमज़ोर कैसे हो सकती है कि पढ़ने के बाद भी आप ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सही कर नहीं कर पा रहे हैं। तो अट्ठारह से कम नहीं होना चाहिए, ठीक है। चले अट्ठारह से कम एक पॉइंट कम कर सकती हूँ मैं, सत्रह, ठीक है, लेकिन सत्रह से कम नहीं होना चाहिए आप सभी लोगों का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, ठीक है। तो आप सभी लोग अपने हिसाब से सोच समझ कर आंसर बताने की कोशिश कीजिएगा और फिर लास्ट में कमेंट बॉक्स में लिखकर बता दीजिएगा कि आप लोग बीस में कितना ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सही कर पाए हैं अपने हिसाब से, ठीक है ना। और हर एक क्वेश्चन को समझा कर आंसर बताने की कोशिश करूंगी मैं, ताकि आप लोग क्वेश्चन का आंसर जो है ना समझ कर याद कर सकें, ठीक है। और आज के इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप लोगों को पता ही है क्या करना है, फटाफट लाइक कर दे, चैनल पर नया आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि हर रोज़ आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। अभी तो उर्दू ग्रामर का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन एपिसोड वाइज चल रहा है, तो एपिसोड इसका नेक्स्ट एपिसोड मिस ना हो जाए, आप लोग चैनल को पहले से ही सब्सक्राइब करके रखें। अगर आप लोग पहले से ही सब्सक्राइब करके रखे हैं then video को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है। और एक काम ज़रूर करना है, जिस तरीके से आप लोग एपिसोड वन और टू को प्यार दिए हैं, ठीक है, उसी तरीके से आज के इस एपिसोड थ्री को भी अपने स्टेटस में ज़रूर लगा दें, ठीक है, ताकि जितने भी आप लोग के कॉन्टैक्ट में लोग हैं सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सकें। So now without any further delay let's go to start.
तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं क्वेश्चंस यहाँ से स्टार्ट हो रहे हैं क्वेश्चन नंबर 41 से, क्योंकि ऑलरेडी हम लोग इसके पहले दो एपिसोड में 40 क्वेश्चन कर चुके हैं। पहले एपिसोड में हम लोग 20 क्वेश्चन किए थे, दूसरे एपिसोड में 20 क्वेश्चन, 40 क्वेश्चन ऑलरेडी कंप्लीट हो चुका है, इसी वजह से सवाल स्टार्ट हो रहा है इकतालीस नंबर से। सवाल है कि दर्ज ज़ैल में ख़िताब कौन है? ऑप्शन ए में है अमीर शरीयत, बी में है खान बहादुर, सी में है शेखू और डी में है शाद। ख़िताब किसे कहते हैं ये उर्दू ग्रामर में आप लोगों को ऑलरेडी पढ़ाया जा चुका है। वह ख़ास नाम जो आपकी खूबी या फिर आपकी कमाली के बदले, मतलब आप कोई अच्छा काम किया, आपकी खूबी या फिर कमाली के बदले गवर्नमेंट यानी कि सरकार की तरफ से दी जाए, उस तरह के स्पेशल यानी कि ख़ास नाम को कहते हैं ख़िताब। जैसे कि आप लोग सुने होंगे पद्मश्री का ख़िताब, तो ये पद्मश्री का ख़िताब जो है ना गवर्नमेंट की तरफ से दी जाती है, जो कोई अच्छा काम करे, मतलब उसकी खूबी या फिर कमाली के बदले। तो पद्मश्री क्या है, एक ख़िताब है। उसी तरीके से यहाँ पर चार ऑप्शन में बताना है कि इन चारों ऑप्शन में से कौन एक ख़िताब है। तो आप लोगों को पता होना चाहिए कि खान बहादुर भी क्या है, एक ख़िताब है। तो option number B is the correct answer. ये उर्दू कवायद में ऑलरेडी पढ़ाया जा चुका है। अगर आप लोगों ने उर्दू ग्रामर के सभी टॉपिक को नहीं पढ़ रखा है तो उर्दू ग्रामर के प्लेलिस्ट का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया गया है। जैसे ही लिंक पर क्लिक करेंगे प्रत्येक वीडियो उर्दू ग्रामर का आप लोग को मिल जाएगा। आप लोग वन बाई वन करके पढ़ के कंप्लीट कर सकते हैं। जब आप लोग पढ़ लेंगे तो ये सारा का सारा क्वेश्चन आप लोगों को एकदम हलवा लगेगा, एकदम आसानी से समझ में आएगा जो कुछ भी मैं अभी बोल रही हूँ। खिताब, लक़ब, तखल्लुस, कुन्नियत वगैरह ये सब कुछ पढ़ाया जा चुका है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। सवाल है कि मैं दिल्ली जाऊँगा, ये कौन सा ज़माना है? ऑप्शन ए में है फ़ेल माजी, बी में है फ़ेल मुस्तकबिल, सी में है फ़ेल हाल और डी में है माजी करीब। मैं दिल्ली जाऊंगा, ये ज़माना यानी कि टेंस में कौन सा टेंस है, यानी कि ज़माना का कौन सा टाइप है। यहाँ पर ध्यान से सुनिए, मैं दिल्ली जाऊंगा यानी कि ये काम अभी हुआ नहीं है, आने वाले समय में होगा यानी कि मुस्तकबिल में होगा, यानी कि ये जो काम है ये मुस्तकबिल से संबंधित है, यानी कि फ्यूचर टेंस से संबंधित है। इसी वजह से इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी फ़ेल मुस्तकबिल। और जो काम पहले से हो चुका हो उसको फ़ेल माजी कहते हैं, और जो काम अभी हाल में हो रहा है, जैसे कि अभी मैं बोल रही हूँ, आप लोग सुन रहे हैं, आप लोग पढ़ रहे हैं, मैं पढ़ा रही हूँ, तो ये सभी काम हो रहे हैं, इसको कहेंगे फ़ेल हाल। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 43 है कि पढ़ेगा किस तरह का फ़ेल है। ऑप्शन ए में है फ़ेल मुस्तकबिल, बी में है फ़ेल माजी, सी में है फ़ेल हाल और डी में है फ़ेल मज़ारे। तो पढ़ेगा क्या होना चाहिए, इस सवाल का सही जवाब बहुत ही आसान है, ये भी आप लोग ज़रा ज़ोर लगाएंगे, मतलब इसको तो आप लोग आंख बंद करके भी बिना दिमाग पर जोर लगाए आप लोग बता सकते हैं क्या होना चाहिए। सबसे पहले तो फ़ेल मज़ारे तो होगा नहीं, फ़ेल हाल भी नहीं होगा, माजी भी नहीं होगा। डायरेक्ट दिख जा रहा है कि पढ़ेगा यानी कि काम मुस्तकबिल में होगा, फ्यूचर में होगा, तो ऑफ कोर्स ये फ़ेल मुस्तकबिल है। तो option number A is the correct answer. अब आप लोग कहेंगे कि इतना आसान सवाल, क्या इतना आसान सवाल बोर्ड में पूछा जाता है? तो जी हाँ, इतना भी आसान सवाल पूछ दिया जाता है कभी कभी।
ठीक है, खुद स्टूडेंट को विश्वास नहीं होता है कि इतना आसान सवाल पूछ भी सकता है, लेकिन ऐसा ही होता है कभी कभी इतना आसान सवाल पूछ सकता है जिसकी उम्मीद नहीं की जा सकती है बिहार बोर्ड से। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर है कि इल्म नहव में किसकी बहस होती है। ऑप्शन ए में है लफ्ज़, बी में है जुमले, सी में है हरूफ और डी में है इस्म। यहाँ पर गलत टाइप हो गया है, इसमें ऐसे रहेगा। ठीक है, तो इल्म नहव में किसकी बहस होती है आप लोगों को पता होगा, ऑलरेडी उर्दू ग्रामर में पढ़ाया जा चुका है। इल्म नहव में जुमले की बहस होती है, यानी कि जुमले से बहस होती है। जुमले के बारे में हम लोग पढ़ते हैं, व्हाटएवर जो भी हो, ठीक है, जुमले में जुमले के टाइप, जुमले को कैसे बनाते हैं, क्या स्ट्रक्चर होता है, ये हर एक चीज़ जुमले के बारे में पढ़ा जाता है। ठीक है, उर्दू ग्रामर यानी कि उर्दू कवायद के पांच टाइप हैं, यानी कि इसको पांच हिस्सों में बांटा गया है। पहला है इल्म हिज्जा, इल्म सर्फ, इल्म नहव, इल्म बलागत और इल्म उरूज़। ये हर एक चीज़ में स्टार्टिंग वाले क्लास में ही बताई थी। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव है कि इसमें फ़ाइल के लिए मिसाल है, के लिए नहीं रहेगा, इसमें फ़ाइल का मिसाल है। ऑप्शन ए में है देखने वाला, बी में है देखा हुआ, सी में है देखा गया और डी में है देखा। तो यहाँ पर इस सवाल का जवाब ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, देखने वाला। भाई देखने वाला ही तो इसमें फ़ाइल कहलाएगा ना, क्योंकि वो देख रहा है, जो काम को करता है उसी को हम लोग क्या कहते हैं, इसमें फ़ाइल कहेंगे। तो option number A is the correct answer. I hope आप लोगों ने ये लगाया होगा। अगला सवाल है कि लफ्ज़ कितने तरह के होते हैं। लफ्ज़ कितने, यहाँ पर कितने रहेगा, कितने तरह के होते हैं। तो ऑप्शन ए में है दो, बी में है तीन, सी में है चार और डी में है छः। तो ये तो डायरेक्ट दिख जा रहा है कि लफ्ज़ जो है ना वो दो तरह के होते हैं। एक होता है लफ्ज़ मौजू, ठीक है, और दूसरा होता है लफ्ज़ मुहमल। वह लफ्ज़ जिसका कुछ ना कुछ मानी हो उसको कहते हैं लफ्ज़ मौजू, और वो लफ्ज़ जिसका कोई मानी नहीं होता है उसको कहते हैं मुहमल। जैसे कि रोटी वोटी हम लोग बोलते हैं ना, तो रोटी का तो मानी है, रोटी हो जाएगा मौजू, लेकिन वोटी का कोई मानी नहीं है तो वोटी हो जाएगा मुहमल। किताब विताब, तो किताब हो जाएगा लफ्ज़ मौजू क्योंकि किताब का तो मानी है, लेकिन विताब का तो कोई मानी नहीं है, तो विताब हो जाएगा लफ्ज़ मुहमल। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन है कि खार का हमसूत हमसौत लफ्ज़ क्या होगा। ऑप्शन ए में है ख्वार, बी में है खाक, सी में है ख़ास और डी में है ख्वाब। देखिए खार का हम सौत यानी कि एक जैसा प्रोनाउंस होने वाला लफ्ज़, तो खार और ये जो ख्वार लिखा है ना इसको ख्वार नहीं पढ़ते हैं, इसको भी खार पढ़ेंगे। तो खार और खार दोनों का प्रोनाउंसिएशन यानी कि उच्चारण सेम है ना, तो option number A is the correct option. ठीक है, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट है कि दर्ज ज़ैल में उर्फ़ की मिसाल कौन है। ऑप्शन ए में है अमीरुल हिंद, बी में है डॉक्टर, सी में है शाद और डी में है जुमन। तो आपको क्या लगता है इसका सही जवाब क्या होना चाहिए? उर्फ़ असल नाम के अलावा बचपन से आपकी खूबी या फिर कमाली के बदले आपके माँ बाप या फिर आपके रिश्तेदार जो नाम पुकारते चले आते हैं उसी को क्या कहते हैं हम लोग? उर्फ़ कहते हैं। हालांकि आपका रियल नेम अलग होता है, ठीक है, तो उसी को हम लोग क्या कहते हैं? उर्फ़ कहते हैं। तो यहाँ पर आप लोग ध्यान से पढ़ लें। अमीरुल हिंद तो होगा नहीं। यहाँ पर सबसे गांव देहात वाला नाम क्या लग रहा है, आप लोग यही डायरेक्ट देखिएगा। चारों ऑप्शन में देखना है कि जो गांव देहात टाइप का नाम होता है ना, जैसे कि मंगलू, लंगड़ा, गूंगा, बहरा, ठीक है, या फिर जो भी हो, छोटू, मोटू, गोलू, जो भी, या फिर जुमन ये हो गया, तो ऑप्शन नंबर डी लगा दीजिए। ये भी गांव देहात टाइप का ही लग रहा है, जुमन, ठीक है। तो ये क्या है, एक उर्फ़ है जो कि रियल नेम के बदले में, जैसे कि आप लोग का कोई ना कोई नाम होगा, लेकिन नाम के बदले में हो सकता है कि आपके रिश्तेदार जो है ना बचपन से ही कोई नाम पुकारते चले आ रहे हों, तो वो हो जाएगा उर्फ़, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 49 है कि दर्ज ज़ैल में मुअन्नस कौन है? ऑप्शन ए में है एहसान, बी में है जलवा, सी में है तौबा और डी में है मनाजरा। मुअन्नस यानी कि स्त्रीलिंग लफ्ज़ की पहचान करनी है आप लोगों को। देखिए एहसान तो नहीं होगा क्योंकि आप लोग सुने होंगे आपका बहुत बड़ा एहसान है हम पर, बहुत बड़ा एहसान, ऐसे थोड़ा ना बोलते हैं बहुत बड़ी एहसान, बड़ी एहसान है, बहुत बड़ा एहसान है। तो एहसान क्या है, एक मुज़क्कर लफ्ज़ है यानी कि पुल्लिंग लफ्ज़ है, तो एहसान तो होगा नहीं। जलवा, जलवा तेरा जलवा आप लोग सुने होंगे, तो जलवा तेरा जलवा, तेरा तेरी नहीं तेरा होता है, तेरा जलवा, यानी कि जलवा जो है ना ये मुज़क्कर लफ्ज़ है, मुअन्नस होगा नहीं। तौबा, आपको तौबा कर लेनी चाहिए, कर लेना चाहिए नहीं, कर लेनी चाहिए, तो तौबा, जी हाँ, ये लफ्ज़ जो है ना ये मुअन्नस लफ्ज़ है, तो option number C is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, 50 नंबर सवाल पर हम लोग पहुंच चुके हैं। फटाफट इसका आंसर बताएं आप लोग कमेंट बॉक्स में कि यह नई गाड़ी है में मौसूफ़ कौन है। ऑप्शन ए में है यह, बी में है नई, सी में है गाड़ी और डी में है है। इसमें मौसूफ़ बताना है। देखिए नई गाड़ी, इसमें गाड़ी की विशेषता बताई जा रही है ना, तो गाड़ी हो जाएगा मौसूफ़। कौन से ऑप्शन में दिख रहा है? ऑप्शन नंबर सी में दिख रहा है, ये है गाड़ी। गाड़ी क्या हो जाएगा? मौसूफ़ हो जाएगा। लेकिन गाड़ी कैसी है? नई है, तो नई कहलाएगा सिफत, ठीक है। तो अगर सिफत पूछता तो आप लोग नई सिफत लगाते, लेकिन मौसूफ़ पूछा है तो मौसूफ़ क्या है? गाड़ी। आगे बढ़ते हैं, 51 नंबर क्वेश्चन कि कलमा की कितनी किस्में हैं? ऑप्शन ए में है 2, बी में है 3, सी में है 4 और डी में है 5। ये तो एकदम हलवा क्वेश्चन पूछा है, आप लोग बता सकते हैं कि नहीं? आंख बंद करके बता सकते हैं क्योंकि ऑलरेडी आप लोग पढ़ चुके हैं। बताइए हमारे डियर स्टूडेंट, आप लोगों ने पढ़ा है कि नहीं? मैं कितना बार आप लोगों को पढ़ाई हूँ कि कलमा की 3 किस्में होती हैं, कौन कौन से? तो इस्म, फ़ेल और हर्फ, ये 3 टाइप होते हैं कलमा की। तो देखिए कौन से ऑप्शन में दिख रहा है, ऑप्शन नंबर बी में 3 दिख रहा है, इसको धीरे से टिक कर दीजिए। इसमें आप लोग जानते हैं नाम यानी कि नाउन को कहते हैं, इसम का मतलब इसम is equal to noun, ठीक है, यानी कि नाम को ही हम लोग क्या कहते हैं, इसम कहते हैं, फेल कहते हैं, वर्ब यानी कि क्रिया, काम, किसी भी काम को फर फ़ेल कहेंगे। और हर्फ होता है जिसके बग़ैर किसी भी सेंटेंस का मानी ही नहीं समझ में आए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 52 है कि किताब पढ़ी गई कौन सा फ़ेल है। ऑप्शन ए में है फ़ेल मारूफ, बी में है फ़ेल मजहूल, सी में है फ़ेल नाकिस और डी में है फ़ेल नाम। तो किताब पढ़ी गई, ये फ़ेल का टाइप बताना है कि कौन सा, ये जो सेंटेंस है इसमें फ़ेल का कौन सा टाइप है। तो ये टाइप भी मतलब फ़ेल मारूफ, फ़ेल मजहूल, ये सब आप लोगों को तो पढ़ाया ही गया है। अगर आप लोग नहीं पढ़े हैं तो आप लोग डायरेक्ट सर्च भी कर सकते हैं फ़ेल की किस्में बाई muskaan mam, ठीक है। और muskaan mam में M U के M U S K double A ज़रूर दीजिएगा बाई muskaan mam, तो आप लोग को वीडियो दिख जाएगा। वहाँ पर मैं आप लोगों को डीपली, आप लोगों को जो वीडियो दिखेगा ना उसमें हर एक टाइप को मैं फ़ेल के हर एक टाइप को एकदम डीपली समझाई हूँ, ठीक है। तो आप लोग अगर नहीं जाने हैं, जानते हैं कि फ़ेल मारूफ़ क्या है, फ़ेल मजहूल क्या है, फ़ेल नाकिस क्या है, फ़ेल ताम क्या है, तो फिर आप लोग आसानी से उस वीडियो को देखकर समझ सकते हैं। फ़िलहाल यहाँ पर इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, फ़ेल मजहूल। किताब पढ़ी गई, किसके द्वारा पढ़ी गई, किसने पढ़ा, ये काम किसके द्वारा हुआ, ये नहीं पता चल रहा है। तो इस तरह के फ़ेल, इस तरह के काम को कहेंगे फ़ेल मजहूल। 52 का option number B is the correct answer. Next question की तरफ बढ़ते हैं। रहमत आलम में कवायद की कौन सी तरकीब है? ऑप्शन ए में है मुरक्कब तौसीफ़ी, बी में है मुरक्कब इज़ाफ़ी, सी में है मुतरादिफ़ और डी में है अजदाद। तो ये है ऑप्शन नंबर ए मुरक्कब तौसीफ़ी। Option number A is the correct answer, ठीक है। ये थोड़ा मैं हार्ड urdu qwaid का क्वेश्चन डाल दी हूँ क्योंकि कभी-कभी आप लोगों के एग्ज़ाम में कोई ऐसा क्वेश्चन पूछ देता है जो कि आप लोगों के लिए टफ लगता है, तो समझिए कि आप लोगों के टेस्ट के तौर पर ही है, इसको आप लोग क्वेश्चन पेपर के पैरेलल समझिए, ठीक है। तो इसका अगर आप लोग क्वेश्चन मतलब इसको याद कर ले अभी तुरंत, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। रहमत आलम में कवायद की कौन सी तरकीब है? तो मुरक्कब तौसीफ़ी। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 54। देखिए ये भी क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछा गया है। सकता का मतलब है, ऑप्शन ए में है मुख्तसर ठहराव, बी में है तवील ठहराव, सी में है रुक जाना और डी में है नहीं रुकना। ये बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है बिहार बोर्ड में। तो सकता का मतलब होता है मुख्तसर ठहराव, ठीक है। Option number A is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, 55 नंबर सवाल है कि किस लफ्ज़ का मानी ख़त होता है? तो आप लोग जानते हैं, सबसे पहले तो मंशूर होगा नहीं, मजमून तो होगा ही नहीं, क्योंकि मजमून का मतलब तो होता है निबंध ए से, तो मजमून नहीं होगा, मफहूम नहीं, मफहूम भी नहीं होगा, यानी कि इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर ए मकतूब is the correct answer. मकतूब का मानी ख़त। जुमले में था किसकी अलामत है? यहाँ पर आप लोगों को बताना है कि जुमले में जब लास्ट में था लगा होता है, जैसे कि मैं आता था या फिर मैं गया था, मैंने देखा था, तो लास्ट में अगर था है तो वो किसकी अलामत है बताएं। ऑप्शन ए में है माजी करीब, बी में है माजी मुतलक, सी में है माजी एहतमाली और डी में है माजी बईद।
तो ये बहुत आसान क्वेश्चन है, ये हर एक चीज़ देखिए यहाँ पर भी ये फेल का ही टाइप है, फेल का ही ये टाइप है और फेल के टाइप में मैं आप लोगों को ये सब कुछ पढ़ा चुकी हूँ। इसी वजह से मैं बोल रही हूँ कि अगर आप लोग ये टाइप नहीं पढ़े तो डायरेक्ट सर्च कर सकते हैं फेल की किस्में बाई muskaan mam, ये हर एक टाइप आप लोगों को पढ़ाया गया है, ठीक है। तो आप लोग, आप चाहे क्लास टेंथ के स्टूडेंट हो, ठीक है, या फिर आप क्लास ट्वेल्थ के स्टूडेंट हो, आप लोगों को इस सवाल का सही जवाब बता ही देना होगा आज। आप लोग फटाफट बताएं, क्योंकि ये हर एक टॉपिक पढ़ाया जा चुका है। जुमले में था किसकी अलामत है, ये ट्रिक भी मैं आप लोगों को बहुत बार बताई हूँ, ठीक है। जिस जुमले के लास्ट में था होता है वह जुमला जो है ना, ध्यान से सुने, वह जुमला फ़ेल माजी बईद कहलाता है, यानी कि option number D is the correct answer, 56 का ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। लास्ट में था देखने को मिलेगा तो उसे क्या कहेंगे, फेल माजी बईद, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 57 है कि अफजल ने किताब पढ़ा, इसमें पढ़ा क्या है। ऑप्शन ए में है फेल, बी में है फाइल, सी में मफूल और डी में है इस्म। तो अफजल ने किताब पढ़ा, इसमें पढ़ा, पढ़ा यानी कि ये काम एक क्रिया है और क्रिया को उर्दू में क्या कहते हैं, क्रिया को उर्दू में कहते हैं फेल। तो option number A is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 58 है कि मुनासिब लफ्ज़ से जुमला मुकम्मल कीजिए। तुम क्या कर रही और यहाँ पर डैश डैश क्या होना चाहिए। ऑप्शन ए में है है, बी में है हूँ, सी में है हो और डी में है है। तो विजुअली बात है, तुम क्या कर रही हो, यहाँ पर हो होना चाहिए। ऑप्शन नंबर सी में है हो, इसको धीरे से टिक कर दीजिए। ये भी इतना भी आसान सवाल आप लोगों के एग्जाम में पूछा जाता है। इसी तरीके से मतलब एक मुनासिब लफ्ज़ से जुमला मुकम्मल करने वाला क्वेश्चन तो रहेगा ही रहेगा, ठीक है। चाहे आप क्लास टेंथ के स्टूडेंट हो, चाहे आप क्लास ट्वेल्थ के स्टूडेंट हो, ये चीज़ आप लोग माइंड में फिट कर लीजिए कि एक खाली जगह वाला ये जुमला देगा और कहेगा कि मुनासिब लफ्ज़ से इसको मुकम्मल कीजिए, यानी कि पूरा कीजिए, क्या होना चाहिए। और ये एकदम हलवा क्वेश्चन होता है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 59 है कि इसमें आला की मिसाल है। ऑप्शन ए में है आरी, बी में है सुराही, सी में है लड़का और डी में है नाला। तो बता दें इस सवाल का सही जवाब क्या होगा। 59 नंबर क्वेश्चन है और आप लोगों को बताया गया है, इसमें आला भी पढ़ाया गया है कि वह नाम जिससे किसी औज़ार या फिर हथियार का होना पता चले उस तरह के नाम को कहते हैं इसमें आला, जैसे कि खुरपी, कैंची, चाकू, भाला, आरी, हथौड़ी, थर्मामीटर वगैरह वगैरह वगैरह, ठीक है। तो देखिए ऑप्शन ए में आरी दिया है ना, इसको धीरे से टिक कर दीजिए। आगे बढ़ते हैं, लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 60, 60 नंबर सवाल की शर्म का मुतरादिफ क्या है, यानी कि शर्म का एक जैसा मानी रखने वाला लफ्ज़ कौन सा है। ऑप्शन ए में है हया, बी में है बेशर्म, सी में है इज्जत और डी में है वफ़ा। तो शर्म का एक जैसा मानी रखने वाला जो लफ्ज़ है वो है हया। शर्म व हया आप लोग सुने होंगे ना, तो शर्म बोलिए या फिर हया बोलिए, बात एक ही है। तो option number A is the correct answer.
तो उर्दू ग्रामर के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का ये एपिसोड 3 था, जिसमें हम लोग टोटल 20 क्वेश्चन किए। आप सभी लोगों ने कितना सही किया है अपने हिसाब से कमेंट बॉक्स में लिखकर बता दीजिए। और उसके बाद से किसी भी तरह का कोई भी डाउट है आज के इस वीडियो से रिलेटेड तो भी आप लोग कमेंट बॉक्स में लिख कर पूछ लीजिएगा, हो सकेगा तो मैं नेक्स्ट वीडियो में इस कंफ्यूजन को क्लियर कर दूं। और बाकी जो कुछ भी आज के इस वीडियो में आप लोग को समझाया गया है, अगर समझ में आया और वीडियो अच्छा लगा है देन वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और फिर वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप लोगों को शेयर करना है, ठीक है। अब फिर हम लोग इसके नेक्स्ट एपिसोड में मिलेंगे, आप लोग नेक्स्ट एपिसोड का इंतज़ार कीजिएगा, एपिसोड 4, और फिर उसमें आप लोग एक्साइटेड रहिए 20 में 20। चलिए आज, आज के इस एपिसोड में, एपिसोड 3 में आप लोगों का 20 में 20 सही नहीं हो पाया, एक गलत हो गया या फिर दो गलत हो गया, लेकिन टारगेट रखिए कि इसका जो नेक्स्ट एपिसोड आएगा एपिसोड 4, उसमें आप लोग 20 में 20 सही कर पाएँ। और बेसब्री से आप लोग इंतज़ार कीजिएगा। मैं भी कोशिश करती हूँ कि आप लोगों को जल्द से जल्द कंटेंट प्रोवाइड किया जाए, एपिसोड प्रोवाइड किया जाए, ठीक है। तो फिर हम लोग बहुत जल्द मिलेंगे इसके नेक्स्ट एपिसोड में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।